आज हम इस वीडियो में जानेंगे एक ऐसे बंदूक के बारे में जिसका नाम सुनते ही किसी के भी दिमाग में पहला खयाल डर का आता है जी हां हम बात कर रहे हैं AK-47 राइफल के बारे में इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप से नरोध है कि नीचे दिये गए सस्क्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सस्क्राइब भी सरूर कर लें इस राइफल को भारत में केवल आर्मी या पुलिस के स्पेसल फोर्स सी इस्तमाल करती है इसके अलावा भारत में किसी आम आदमी का इसको रखना गैर कानूनी होता है भारत में अगर ऐसे किसी भी आम आदमी के पास यह बंदूक बरामद होती है तो उस सक्स के खिलाफ इतनी खतरनाक है यह तो आप समझ ही गए होंगे अब सबाल यह उठता है कि आखिर इसमें ऐसी क्या खास बात है जो इसको लेकर भारत में इतना सक्त कानून है और आतनकवादी भी इसका इस्तमाल क्यों करते हैं तो आईए जानते हैं AK-47 से जुड़ी हुई कुछ दिल्चस् AK-47 का पूरा नाम Automatic Classnikov 47 है यह राइफल 1947 में बनी थी इसलिए इसके नाम के साथ 47 को जोड़ा गया AK-47 का अविशकार मिखाईल Classnikov ने किया था लेकिन उन्होंने अपने इस अविशकार से कभी पैसा नहीं कमाया 2013 में 94 साल की उम्र में मिखाईल Classnikov की मौत हो गई थी आपने इसकी बेसिक जानकारी तो जान ली है तो आईए जानते हैं AK-47 की कुछ खासियतों के बारे में AK-47 राइफल में एक बार में 30 गोलियां भर सकते हैं इस बंदूक की नली से गोली छुटने की रफतार 710 मीटर प्रती सेकेंड होती है इस बंदूक से एक सेकेंड में 6 गोली निकलती है यानि एक मिनट में लगभग 600 राउंड फाइरिंग की जा सकती है ये इतनी पावरफ दरह की खास ट्रेनिंग की जरुरत भी नहीं होती इसकी साफ सफाई करना और इसे मेंटेन करना बहुत ही आसान होता है और यह किसी भी मौसम में आसानी से चलता है इस बंदूक पर मौसम का कोई प्रभाव नहीं पड़ता AK-47 राइफल का AKM वर्जन इस समय दुनिया का सबसे हलका राइफल का वर्जन है फुल लोड होने के बाद भी इसका वरजन मात्र चार किलो होता है AK-47 में Automatic और Semi-Automatic दोनो तरह से काम कर सकती है Automatic मोड में एक बार Trigger दबाने से कोलियां चलती रहती है और Semi-Automatic मोड में एक बार Trigger दबाने से सिर्फ एक कोली ही निकलती है AK-47 राइफल एक अकेली ऐसी राइफल है जो पानी, मिटी या रेथ किसी भी वातावरन में काम कर सकती है यह बंदूक मात्र आठ पूर्जों से मिलकर बनती है और इन्हें एक मिनट में जोड़ा जा सकता है यह दुनिया की इकलोती ऐसी राइफल है जिसे बच्चे तक भी आसानी से चला सकते हैं AK-47 तीन सो मीटर की दूरी तक अचूक निशाना लगा सकती है अगर सूटर अच्छा हो तो इससे आठ सो मीटर तक की दूरी पर भी निशाना लगाया जा सकता है आधुनिक AK-47 राइफल में एक ग्रेनेट लाउंचर भी जोड़ा जा सकता है अगर इसकी लाइफ की बात करें तो इस गन की लाइफ 6,000 से 15,000 राउंड फाइरिंग तक होती है दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तिमाल होने वाले हथियार के रूप में AK-47 का नाम Guinness Book of World Records में सामिल है आज के समय में दुनिया में करीब 10 करोड AK-47 है यानि दुनिया में हर 70 लोगों पर एक AK-47 राइफल मौजूद है यह दुनिया में सबसे ज़्यादा आवैद रूप से बिकने वाली राइफल भी है रूप के अलावा दुनिया में AK-47 को बनाने और सप्लाइ करने का लाइसेंस 30 अन्य देशों के पास मौजूद है जिसमें चीन, भारत, मिस्र, इसराइल, नाइजीरिया, आदी देश सामिल है इन सब देशों में चाइना में सबसे ज़्यादा AK-47 को बनाया जाता है अब आप समझ गए होंगे कि AK-47 क्यों इतनी खास होती है और आतंकवादी अपने घिनवने इरादों को पूरा करने के लिए ज्यादा तर इसी बंदू का इस्तमाल क्यों करते हैं तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही आसा है आपको यह वीडियो पसंदाया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंदाया है तो इस वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट करके अपना सुझावल जरूर दें और जाते जाते हमारे चैनल को सस्क्राइब भी जरूर कर लें जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके तो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में